बिल लोगों को राइट अधिकार मिले, जनता को अधिकार, स्वतः ही अधिकार मिले तो उसको इलाज करना ही करना होगा। इमरजेंसी में किसी का इमरजेंसी है, किसी के साथ एक्सीडेंट हो गया, किसी को जहरीला जानवर खा गया, इमरजेंसी हो गई ना, तो उसका इलाज करना जरूरी है। उसका पेमेंट सरकार दे रही है। ये सरकार श्योर कर चुकी किसी का पेमेंट अटकेगा नहीं, सरकार उसका फंड बनाएगी, उससे पेमेंट करेगी। डॉक्टर्स ने जो सुझाव दिए, हमने एक्ट में सारे डॉक्टर्स से बात की है, चीफ सेक्रेटरी के साथ बात हुई है, सेलेक्ट कमेटी के साथ इनकी बात हुई है। इन्होंने जो सुझाव दिए हंड्रेड परसेंट वो सुझाव माने हैं। सबका हमारे मूल एक्ट में और जो अभी पारित हुआ एक्ट में, इनके सुझाव से सारे सुझाव जोड़कर नया एक्ट के एक तरह से नया एक्ट हमने पास किया है। जनता को अधिकार मिलना चाहिए कि मेरे इलाज होगा ही होगा। जब हम पच्चीस लाख का इलाज फ्री कर रहे हैं, फिर उसका कोई इलाज नहीं करे, ये कहाँ का न्याय है? इनका एक भी सुझाव ऐसा नहीं है जो हमने नहीं माना हो। और हम फिर भी कह रहे हैं, अगर आपको कोई परेशानी है आप आकर सरकार से बात करें और उसकी बात परेशानी को अगर कोई होगा तो हम रूल्स में शामिल कर देंगे।
राइट टू हेल्थ बिल को लेकर राजस्थान में डॉक्टर और सरकार आमने सामने हैं। सरकार ने भी कह दिया है कि बिल वापस नहीं लिया जाएगा और डॉक्टर कह रहे हैं जब तक बिल वापसी नहीं होगी हम काम पर नहीं लौटेंगे। हमारे साथ ही राजस्थान के स्वास्थ्य मंत्री परसादी लाल मीणा से बातचीत करते हैं। सर, इस समस्या का हल क्या है?
देखो, राइट टू हेल्थ बिल हमारा आज से शुरुआत नहीं है। हमारे चुनावी कांग्रेस के चुनावी घोषणा पत्र में कहा गया था जनता को स्वास्थ्य का अधिकार देंगे।
ये सवाल उठ रहा है सर कि ये आपने कहा था चुनावी घोषणा पत्र में, अब चुनाव में छः सात महीने हैं, तब लागू करने का क्या मतलब है?
नहीं, हमने लागू तो तभी कर दिया। हमने सरकार में आते ही माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने पाँच लाख तक का बीमा कवर का इलाज सबको दिया, मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना। उसके बाद उसको बढ़ाकर दूसरे साल में दस लाख रुपए किया। इस साल पच्चीस लाख रुपए का इलाज फ्री, एक करोड़ अड़तीस लाख परिवारों को फ्री इलाज, उसका पूरा प्रीमियम का पैसा।
फिर इस बिल की क्या जरूरत पड़ी सर?
नहीं, बिल लोगों को राइट अधिकार मिले, जनता को अधिकार, स्वतः ही अधिकार मिले कि उसको इलाज करना ही करना होगा। इमरजेंसी में किसी का इमरजेंसी है, किसी के साथ एक्सीडेंट हो गया, किसी को जहरीला जानवर खा गया, इमरजेंसी हो गई ना, तो उसका इलाज करना जरूरी है। उसका पेमेंट सरकार दे रही है। अगर चिरंजीवी में उसका पेमेंट नहीं होगा तो सरकार उसका पेमेंट देगी।
पेमेंट को लेकर डॉक्टर डरे हुए हैं कि पेमेंट कैसे होगा।
चिरंजीवी का दो साल से काम कर रहे हैं, तीन साल से, किसी का एक पैसा भी अटका क्या? हंड्रेड परसेंट पेमेंट किया, हंड्रेड परसेंट पेमेंट किया। ये सरकार श्योर कर चुकी किसी का पेमेंट अटकेगा नहीं, सरकार उसका फंड बनाएगी, उससे पेमेंट करेंगे।
तो ये डॉक्टर क्या झूठ बोलते हैं कि इतने दिन पर पेमेंट नहीं आता, लाखों रुपए बाकी रहता है?
डॉक्टर्स ने जो सुझाव दिए, हमने एक्ट में सारे डॉक्टर्स से बात की है, चीफ सेक्रेटरी के साथ बात हुई है, सेलेक्ट कमेटी के साथ इनकी बात हुई है। इन्होंने जो सुझाव दिए हंड्रेड परसेंट वो सुझाव माने हैं। सबका हमारे मूल एक्ट में और जो अभी पारित हुआ एक्ट में इनके सुझाव से सारे सुझाव जोड़कर नया एक्ट के एक तरह से नया एक्ट हमने पास किया है।
लाने की जरूरत क्यों पड़ी हम जानना चाह रहे हैं।
नहीं, जरूरत तो जनता को जरूरत पड़ी, जनता को अधिकार मिलना चाहिए कि मेरे इलाज होगा ही होगा। जब हम 25 लाख का इलाज फ्री कर रहे हैं, फिर उसका कोई इलाज नहीं करे, ये कहाँ का न्याय है? उसका इलाज होगा ही होगा।
ये डॉक्टर कह रहे हैं कि फिर यह भी होना चाहिए कि जनता कोर्ट में जाए तो बिना फीस का वकील केस लड़े इमरजेंसी में, होटल में जाए तो वहाँ खाना खिलाए बिना पैसे का।
नहीं, ये डॉक्टर्स की बात अलग, इलाज जीवन का अधिकार है। सरकार पैसा दे रही है, इनको क्या प्रॉब्लम है? सरकार पैसा दे रही है, कोई डॉक्टर अपनी जेब से देगा किसी का इलाज का पैसा? जो सरकार चिरंजीवी में इतना नब्बे परसेंट लोगों को कवर कर रही है, उनका पैसा हम दे रहे हैं, लगातार दो साल तीन साल से इनको भुगतान कर रहे हैं, एक पैसा भी किसी का बाकी नहीं, सरकार पैसा दे रही है, इलाज कराने
इसमें समझ में नहीं आया, इसमें डॉक्टरों को आमदनी होगी, पैसा कमाने कमाएंगे तो कहीं क्या दिक्कत है जो नहीं आ पा रही? आप तो बताओ दिक्कत मुझे सर।
नहीं, ये डॉक्टर ही बता सकते, इन्होंने जो दिक्कत बताई, इन्होंने जो इसमें प्रॉब्लम बताई, हमने सब
आज एक पेज का इश्तेहार दिया है, आपने पढ़ा है वो?
नहीं, उसमें कुछ भी दम नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री जी की जो अपील है, उनका जो कल हमने दिया है, उसको पढ़े आप। इनका एक भी सुझाव ऐसा नहीं है जो हमने नहीं माना हो। और हम फिर भी कह रहे हैं, अगर आपको कोई परेशानी है, आप आकर सरकार से बात करें और उसकी बात परेशानी को अगर कोई होगा तो हम रूल्स में शामिल कर देंगे।
ऐसा नहीं हो सकता कि आप सारे अस्पतालों को पहले से पैसा दे दें कि इमरजेंसी कोई आए तो उसका इलाज करो।
नहीं, ऐसे थोड़ी कोई जाएगा ही नहीं साल भर में पैसा क्यों दे, इलाज करने पर पैसा देंगे। अभी चिरंजीवी का कैसे भुगतान कर रहे हैं, हंड्रेड परसेंट भुगतान किया है, इलाज करने के बाद ही तो दे रहे हैं, पहले पैसा दिया जाता है क्या?
तो चिरंजीवी का तो वैसे भी होता है इलाज,
नहीं, चिरंजीवी का कैसे होगा? पैकेज प्राइवेट अस्पताल करेंगे, आज एक हज़ार अस्पताल कैसे इलाज कर रहे हैं, कैसे वो काम कर रहे हैं? अब उनको क्या ऐतराज है चिरंजीवी में काम करने में? पहले भी कर रहे हैं काम, तो कोई नया काम थोड़ी दे रहे हैं उनको, हम पहले से काम कर रहे हैं, उन्हीं को तो कह रहे हैं कि आप काम करिए, भुगतान
तो जब काम कर ही रहे थे तो फिर बिल लाने की क्या जरूरत पड़ी सर?
नहीं। बिल तो इसलिए लाए, जनता को अधिकार मिलेगा, उसका इलाज होगा ही होगा। आज बहुत सारी ऐसी जगह है उनका कोई सुनता ही नहीं, उनका इलाज कोई करता ही नहीं गरीब आदमी का। कोई सरकार हर चीज़ थोड़ी अधिकार मिल जाएगा तो उसका इलाज हो।
सर तो अब तो ऐसे हो जाएगा कि जैसे ही इमरजेंसी में कोई जाएगा वो अस्पताल वाला रेफर कर देगा कि जाओ एसएमएस, फिर तो और मरीज मरेंगे।
नहीं, इमरजेंसी में इलाज करके एस एम एस भेजने लायक होगा तो भेज देगा, कहाँ दिक्कत है?
तो
हम थोड़ी कहते हैं आप इलाज करो ही करो।
सर बिना पैसे के तो आजकल दुनिया में जानते हो, बिना पैसे के कौन इलाज करेगा बताओ?
तो हम क्या कह रहे हैं कि इमरजेंसी में कोई इलाज करेगा प्राइवेट हॉस्पिटल, उसका पेमेंट सरकार करेगी।
सर देखिए, इसमें प्रैक्टिकल ये है, किसी का सर खुल गया एक्सीडेंट में, सर बांधने में उसको 10-12 लाख रुपए खर्चा आता है, 5 लाख का खर्चा आता है, उसका है पैसे नहीं हो कहेगा रेफर कर देगा, रास्ते में मर जाएगा, ऐसे तो और दिक्कत हो जाएगी सर।
यही तो हम कह रहे हैं कि इमरजेंसी में उसका प्राइमरी इलाज करके उसको रेफर करो। हम कब कहते हैं आप इलाज ही करो, आप रेफर नहीं करो।
कहने से थोड़ी होता है सर।
आप रेफर के एक्ट में सारी चीज़ें रूल्स में जब बनेंगे, अभी तो एक्ट पास हुआ है, जब रूल्स बनेंगे तो सारी चीज़ें हम उनको क्लियर करेंगे।
तो आप रूल्स बना के एक बार क्लियर क्यों नहीं कर दे रहे हैं?
नहीं, क्यों नहीं है, जब एक्ट पास हुआ है गवर्नर साहब की अभी उस पर स्वीकृति होगी, फिर जब एक्ट आएगा तब उसके रूल्स बनाएंगे। रूल्स पहले थोड़ी बनते हैं।
नहीं, मैं इसलिए कह रहा हूं सर, ये कंफ्यूजन दूर हो जाएगा ना, आप रूल्स बना देंगे तो एक बार।
नहीं, रूल्स तो तब बनाएंगे जब एक्ट हमारे पास सैंक्शन होके आएगा, गवर्नर साहब की स्वीकृति के साथ हमारे पास आएगा, सरकार के पास, जब रूल्स बनेंगे। एक्ट के पहले रूल्स थोड़ी बनते हैं कभी।
नहीं, मैं तो इसलिए कह रहा हूं कि कंफ्यूजन जो बना हुआ है हो सकता है दूर हो जाए उससे। तो क्या गवर्नर साहब के पास आपने बिल भेज दिया है?
गवर्नर साहब के पास बिल असेंबली से पारित होते ही चला जाता है या चला जाएगा, वो जैसे ही आएगा हम रूल्स बना देंगे, कहाँ दिक्कत हमको।
नहीं, मैं इसलिए जानना चाह रहा हूं क्या उनके पास पेंडिंग है या भेजे नहीं है?
नहीं, वो विधानसभा की प्रक्रिया है, उसके अंतर्गत चला जाएगा। जब भी वहाँ से पास होकर आएगा तब सरकार उसके रूल्स बनाएगी।
क्योंकि देखिए डॉक्टरों के मन में जो आशंका है, मुझे लग रहा है कि सरकार को आगे बढ़ के, सरकार का एक काम भी होता है कि अगर कोई दर्द है किसी के पास तो उसका इलाज करे। सरकार को आगे बढ़ के इस बारे में कन्विंस करने की कोशिश करनी चाहिए, न कि इंतजार करना चाहिए कि वो आए हमसे बातचीत करें तो हमारा दरवाज़ा खुला है।
नहीं, डॉक्टर्स को पहले भी कह दिया, चीफ सेक्रेटरी ने भी कह दिया, और हमारी भी अपील है, माननीय मुख्यमंत्री महोदय भी अपील कर चुके, अगर डॉक्टरों को इस बिल में कोई शिकायत हो तो वार्ता के लिए दरवाजे खुले, जब चाहे जब बात कर सकते हैं।
शिकायत यही है उनकी सर कि सर माथा फोड़ी होगी, आ, हमारे पास आएंगे लोग इमरजेंसी में, कहें पैसा नहीं है इलाज करो।
चिरंजीवी का दो साल से इलाज कर रहे हैं, जब माथाफोड़ी नहीं थी, जब कैसे इलाज कर रहे थे, कैसे वो पैसा कमा रहे थे, कैसे इलाज कर रहे थे, सरकार उनका पंद्रह दिन भुगतान करी, एक भी शिकायत नहीं आई।
वहाँ
अब कोई नई नया है
इसमें तो है कि चिरंजीवी कार्ड नहीं भी हो तब भी बनेगा ना इसमें तो।
नहीं, चिरंजीवी कार्ड नहीं होगा तो उसका पेमेंट सरकार करेगी, करेगी जो भी उसका बिल होगा उसका भुगतान सरकार करेगी।
कैसे करेगी
जो हमारे जो भी हमारा पैकेज होगा, पैकेज के अनुसार उसका भुगतान करेंगे।
वही जानना चाह रहे हैं वो कैसे करेगी
कहाँ दिक्कत है हमको करने में?
सर, वो तो विवाद हो जाएगा ना कि तूने इलाज किया नहीं किया।
कोई विवाद नहीं, विवाद के लिए ग्रीवेंस कमेटी बनाई है जिसमें सारे डॉक्टर हैं, उनके आईएम इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के प्रतिनिधि हैं। जिले पर भी पहली बार एक्ट में किसी जनप्रतिनिधियों को हटा के इनको उसमें शामिल किया डॉक्टर्स को। यही तो फैसला करेंगे, यही तो सुनेंगे, ग्रीवेंस आएगी तो सुनेगा कौन? यही तो सुनने वाले हैं डॉक्टर। कोई एमएलए, एमपी या कोई प्रधान प्रमुख थोड़ी है, सबको हटा दिया इनके कहने से, इनको ही रखा है कमेटी पहली बार।
तो इससे अच्छा होता सर एडवांस फंड देकर रखा जाए अस्पतालों में।
एडवांस कभी दिया जाता है क्या फंड? एडवांस फंड गवर्नमेंट बनाएगी, जिसका कोई होगा पेमेंट वो गवर्नमेंट का।
नहीं, जनता के जान बचाने के लिए आप कह रहे हैं जनता का जान इतना प्रमुख है, तो सरकार के लिए पैसा प्रमुख है, जनता का जान प्रमुख है?
जनता की जान प्रमुख है, पर कोई हॉस्पिटल पर जो कोई हॉस्पिटल इलाज ही नहीं करे उसको पैसा क्यों देंगे एडवांस?
तो पैसा एडवांस देके दीजिए अस्पताल में, जो इलाज करेगा उसी का काटिएगा।
ये ये परिपाटी गलत है। पेमेंट होगा, अभी कैसे कर रहे हैं इलाज? पेमेंट बाद में हो रहा है पंद्रह दिन में, अब कैसे कर रहे हैं इलाज? पैसे एडवांस दे रखा है कि इनको जब इलाज कर रहे हैं चिरंजीवी दो साल तीन साल से काम कर रहे हैं, कौन सा एडवांस दिया है? किसी का पेमेंट एक रुपये बाकी है सरकार की तरफ। इसलिए सरकार ने श्योर किया कि भाई हम पूरा पेमेंट करेंगे, अगर कोई इमरजेंसी में इलाज करना भी पड़े, चिरंजीवी कार्ड नहीं भी हुआ तो सरकार पेमेंट करेगी उसका।
क्योंकि देखिए हम सवाई मानसिंह अस्पताल में भी देख रहे हैं कि बिना कार्ड के जाते हैं वो, तो वहाँ इलाज नहीं होता है उनका।
राजस्थान के निवासी का कोई भी हो, राजस्थान का रहने वाला है, उसका फ्री इलाज है। अगर कार्ड नहीं होगा तो कलेक्टर की ड्यूटी है, उसका कार्ड भी बनवाएगा और इलाज भी कराएगा।
कलेक्टर कहाँ फोन उठाता है सर?
क्यों नहीं है, क्यों नहीं उठाता है? कलेक्टर की ड्यूटी है, उसको इन्फॉर्म करेगा प्रिंसिपल या हमारा सुप्रिटेंडेंट हो भाई इसका कार्ड नहीं है, इलाज करना है। किसी को, एक आदमी को भी इलाज के अभाव में एसएमएस से नहीं जाना पड़ा। एक भी कह रहा हूँ मैं, एक की गिनती बता रहा हूँ, एक भी इलाज के अभाव में किसी को बाहर नहीं भेजा आज तक। हो प्रदेश का निवासी, चाहे उसका कार्ड है या नहीं है, सरकारी अस्पताल फ्री इलाज कर रहे हैं उसका।
मुझे लगता है कि बहुत सारा कंफ्यूजन अभी सरकार और डॉक्टरों के बीच है कि इस मसले को कैसे निपटा जाए, और दोनों ही पक्ष को इस मामले में आगे बढ़कर अगर कहीं समस्या है तो बैठकर समझना चाहिए। मंत्री महोदय से बातचीत करने पर लगता है कि डॉक्टर सौ फीसदी दोषी हैं, डॉक्टरों से बात करो तो लगता है सरकार सौ फीसदी दोषी है, और जनता में इस बीच ये बात हो गई है कि राइट टू health, राइट टू हेल्थ bill का मतलब कि सरकारी अस्पताल में जाओ, मुफ्त में इलाज कराओ और ना करें तो सरकार डॉक्टर को पीटो। मुझे लग रहा है कि डॉक्टरों को इस बारे में एक भ्रम की स्थिति है। सरकार को भी आगे आना चाहिए और डॉक्टरों को भी इस मामले में आगे बढ़कर जनता के हित में आंदोलन को वापस लेना चाहिए, क्योंकि अगर मरीज अस्पताल दर अस्पताल भटकते हैं और जान जोखिम में जाता है तो फिर ये सबके लिए दुखदाई है। कैमरा मनीष के साथ शरद कुमार, Jaipur.